Hello, welcome back to Check Academy. Today our topic is binary arithmetic, जिसमें हम Binary Addition के बारे में पढ़ते हैं। जब हम Binary Addition के बारे में देखते हैं तो बाइनरी जो होता है वो दो डिजिट कंसिस्ट करता है, जीरो और वन, केवल दो डिजिट। जब Binary Addition करते हैं तो हमारा जो Computer होता है वो इस तरीके से एडिशन नहीं करता जो हम सिंपल मैथमेटिक्स से करते हैं। As like fifty six plus twenty three कितना हुआ, सेवेंटी नाइन हो गया, ऐसे नहीं करेगा, ठीक है। बाइनरी कैसे एडिशन करे Computer हमारा Binary Addition कैसे करता है, यहाँ पर हमारा x अगर जीरो होता है और y zero होता है तो सम भी हमारा जीरो होगा और कैरी हमारी जीरो होगी। यदि x हमारा जीरो है, y हमारा वन है तो सम हमारा वन होगा और कैरी भी हमारी वन होगी। यदि x हमारा वन है और y हमारा जीरो है तो सम हमारा वन होगा और कैरी हमारी जीरो होगी। ये तो सिंपल से तीन थे, लेकिन जो फोर्थ वन हमारा है ये थोड़ा समझने वाला है, इसको समझ लीजिए। यदि x हमारा वन है और y भी हमारा वन है तो जो सम होगा वो कितना होएगा, वो जीरो होगा। जीरो क्यों होगा? क्योंकि वन और वन यहाँ पे टेन माना जाता है, ठीक है, और हम ऊपर से कैरी लगा देंगे, यानी नेक्स्ट कोई भी डिजिट होगी वो हमारा क्या करेगी, कैरी ऊपर से हमारी वन आ जाएगी, ठीक है। जो कैरी होगी वो क्या होएगा, वन होएगा। अगेन हमारे पास वन और वन आता है, मान लो यहाँ पे जीरो है और यहाँ पे भी जीरो है, तो यदि हमारा वन और वन क्या आता है, फिर से टेन आ जाता है, तो जीरो और कैरी वन और यहाँ पर हम कैरी लगा देंगे, ठीक है। अब इसे हम मैथमेटिशियन के तरीके से देखते हैं। अगर हम, मैंने जो प्रीवियस वीडियो में जो टेबल करवाई थी, अगर हम उस टेबल के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पर ये क्या है, वन है, और इलेवन जीरो वन वन यहाँ पे क्या था, थ्री था। अगर हम इसको सम करते हैं तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, फोर, और फोर्थ नंबर पे कौन सा बाइनरी डिजिट था, ऑब्वियस है हंड्रेड था, ठीक है। इसका मतलब हमारा जो आंसर यहाँ पे आया है वो सही आया है। तो हमारा जो कैलकुलेशन हम जो करेंगे, Binary Addition करेंगे, उसका जो रूल होगा वो ये टेबल से हमें फॉलो करना होगा, ठीक है। Half Adder जो है हमारी वो इस टेबल को फॉलो करेगी। उसके बाद हम नेक्स्ट बात करते हैं फुल एडर टेबल के बारे में।